नमस्कार, आप देख रहे हैं pratapgarh fitness, हम हैं राम कैलाश यादव। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाला हूं तंबाकू सेवन करने से 10 सबसे खतरनाक बीमारी, 10 सबसे खतरनाक रोग जो होते हैं। कितने भी लोग तंबाकू का सेवन करते हैं उनके लिए है, शायद वो लोग नहीं जानते कि जो हम तंबाकू का सेवन कर रहे हैं शायद हमें इस तरह का इतनी खतरनाक बीमारी लग सकती है। तो सारी चीज़ें इस वीडियो में बताऊंगा, तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। पहली बीमारी अगर हम बात करते हैं तो पहली बीमारी जो होता है मुंह, फेफड़े, कंठ, खाद नली, मूत्राशय और गुर्दा, पेनिस क्रियाज संबंधी कैंसर रोग हो सकते हैं और हृदय संबंधी भी बीमारी हो सकती है। अगर हम तंबाकू का सेवन कर रहे हैं तो कई तरह का दिक्कत होता है। मुंह में कैंसर हो सकता है, फेफड़े में कैंसर हो सकता है और जो नली खाना खाते हैं वहाँ पर भी कैंसर हो सकता है। तो इस तरह के तमाम जो है खतरे हमारे लिए बने रहते हैं जो तंबाकू का सेवन करते हैं। दूसरे नुकसान की अगर हम बात करते हैं, डायबिटीज़ का खतरा बढ़ जाता है। देखने को मिलता है कुछ लोग को डायबिटीज़ की दिक्कत होती है, लेकिन वो लोग भी तंबाकू का सेवन करते हैं तो उन्हें जो है काफ़ी दिक्कत समस्या देखने को मिल सकती है। डायबिटीज़ का खतरा बढ़ सकता है। तीसरा रोग की अगर हम बारे में बात करें, तीसरी जो बीमारी पैदा होगी वो है अगर पुरुष तंबाकू का सेवन कर रहा है तो उसे जो है नपुंसकता जैसी बीमारी हो सकती है। ऐसा नहीं होता कि तंबाकू का सेवन करने से सभी खो जाएगा, लेकिन अगर व्यक्ति तंबाकू का सेवन कर रहा है तो उसे नपुंसकता जैसी बीमारी हो सकती है। इसके लिए हमें तंबाकू का सेवन नहीं करना है। अगर हम चौथे बीमारी की बात करें, सांस का फूलना, सांस में बदबू आना और मुंह आँख के आसपास, हमारे मुंह और आँख के आसपास काली काली जो है झुर्रियाँ हो सकती हैं, सिकुड़नपन जिसे कहते हैं, हमारे आँख के नीचे ऐसा देखने को मिलता है, झुर्रीपन आ जाना, यानी ये भी हम कह सकते हैं कि कम समय में बूढ़ा हो जाना। चेहरा का ढांचा जो है बदल जाना। आप अगर श्वास ले रहे हैं, कहीं पर बैठे हैं, तो आपके मुंह से दुर्गंध भी आ सकती है अगर आप तंबाकू का सेवन कर रहे हैं तो। इसके लिए तंबाकू हमारे लिए काफ़ी ख़तरनाक है। आप कहीं बैठ गए हैं, श्वास ले रहे हैं, श्वास छोड़ रहे हैं, तो उस समय आपके मुंह से बदबू आ सकता है, के आसपास झुर्रियाँ दिखाई देंगी, यानी कम समय में बुढ़ापा। और चेहरे का जो बनावट होता है, ढांचा होता है, पूरी तरह से जो है बेकार हो जाना। अगर हम बात करते हैं पांचवें नुकसान के बारे में, तो पांचवा नुकसान आता है दिल का दौरा का खतरा बढ़ जाना। जो भी तंबाकू का सेवन कर रहे हैं तो उन्हें जो है दिल के दौरे का खतरा ज़्यादा हो सकता है। यानी तंबाकू ऐसी ये समझो कि जहर रूप ही समझ सकते हैं। अगर इसे हम खाते हैं तो जैसे घबराहट होना, चिड़चिड़ापन होना और बिना बात के गुस्सा भी होना, यानी कोई अच्छा बात भी बोलेगा तो भी आपको बहुत ख़राब लगेगा। तो ये क्या है, चिड़चिड़ापन रहता है, हमारे जो है दिल के खतरा बढ़ जाता है, दिल का दौरा पड़ सकता है। तो ये हमारे लिए काफ़ी घातक और नुकसानदायक है। तो इसलिए हमें तंबाकू का जो है सेवन नहीं करना चाहिए। अगर हम छठे पॉइंट की बात करते हैं, छठा पॉइंट आता है पेट में जलन, गैस की समस्या हो सकती है। कितने लोग बोलते हैं कि तंबाकू खाते हैं पेट साफ होता है, लेकिन नहीं, तंबाकू खाने वाले के जो भी खाते हैं उनके देखने को मिलता होगा कि पेट में जलन भी होती होगी, गैस की शिकायत होगी, क्योंकि तंबाकू खाने से जो है हमें हमारा जो खाना खाते हैं वो सही तरह से हजम नहीं हो पाता और हमें जो है कच्ची ढेकार भी आ सकती है और हमारे पेट में जलन भी हो सकता है, पेट में गैस बन सकती है, पेट हमारा जो है बड़ा होने लगेगा, पेट फूल सकता है, पेट में सूजन भी आ सकती है, जैसे कि तरह तरह के जो है पेट में बीमारियां होती हैं। और तंबाकू के सेवन से आप बार बार पेशाब भी करने जाएंगे। जितनी बार आप पानी पानी तो ज़्यादा पिएंगे, लेकिन जितनी बार पानी पिएंगे उतनी बार आप पेशाब भी करेंगे, उतना ज़्यादा। अधिक पेशाब करना, बार बार पेशाब करना, वो भी जो है हमारे सेहत के लिए काफ़ी हानिकारक है। अब बात करते हैं सातवां पॉइंट।
ब्लड प्रेशर भी बढ़ जाता है। जैसे कि बीपी होता है, ब्लड प्रेशर हाई हो जाता है। तम्बाकू गर्म होती है, वो गर्म से जो है हमारे पूरा ऐसे हाई लेवल हो जाता, पसीना पसीना छूट जाता है। कभी कभी देखते हो ऐसे बहुत ज़्यादा उलझन जैसे हो जाता है। इससे क्या है, ब्लड प्रेशर भी बढ़ जाता है। इसके लिए हमें जो है तम्बाकू का सेवन कभी नहीं करना चाहिए। आठवां पॉइंट जो आता है, रोग जिसे बीमारी कह सकते हैं, फेफड़े में कैंसर की संभावना बढ़ जाती है। यानी जो कैंसर होता है फेफड़े में, इसकी संभावना बहुत ज़्यादा हो जाती है अगर आप तंबाकू का सेवन कर रहे हैं तब। और नौवां पॉइंट जो आता है, आँखों की रोशनी कमज़ोर हो जाएगी, बिल्कुल कमज़ोर हो जाएगी, वो भी कम समय में। कम समय में आपके आँख की रोशनी कमज़ोर हो जाएगी और आपको कम दिखाई देगा। और लास्ट जो पॉइंट आता है दसवां, वो है कि आपके जो है देखने को मिलेगा कि जो तंबाकू का सेवन कर रहे हैं उनके बाल भी बहुत तेज़ी से झड़ते हैं, बाल गिरने लगते हैं। स्नान करने बैठते हैं, शैम्पू लगाते हैं, साबुन लगाते हैं, बाल हल्का ऐसे ऐसे किए तो बाल बहुत टूटने लगते हैं, क्योंकि बाल कमज़ोर हो जाते हैं। ये जब हम तंबाकू का सेवन करते हैं। जब इतने सारे बीमारी, इतनी सारे रोग इस तंबाकू से है तो हम इसे क्यों खाएं, क्यों खाते हैं? तो आज ही प्रण करिए, प्रतिज्ञा करिए कि आज से ही हम तम्बाकू छोड़ रहे हैं, बिल्कुल नहीं खाएंगे। अगर वीडियो पसंद आए, अगर सहमत हैं कि छोड़ रहे हैं तो लाइक करें और नीचे कमेंट ज़रूर करें कि हम आज से छोड़ रहे हैं, ताकि हमें भी एहसास हो कि हमारे वीडियो से लोगों को कुछ फ़ायदा हुआ है या हो रहा है।